So hello friends, welcome है आप सभी का Luv and Aarti family vlogs में। उम्मीद है आप सभी अपने अपने घरों पे स्वस्थ होंगे, व्यस्त होंगे, तंदुरुस्त होंगे। हम भी ठीक हैं, thank you. और आज के ब्लॉग में मैं शेयर करूंगी किस तरह से मैंने इनका Hair Cut किया, और बताइएगा ज़रूर आपको कैसा लगा Hair Cut जो कि हमने घर पे ही किया। तो जब से ये कोरोना वगैरह फैला हुआ है ना, तब से हम लोग जो है अभी तक आ, मतलब मैं ब्यूटी पार्लर नहीं गई और ये जो है बार्बर की शॉप पे नहीं गए। आ, तो बस हम लोग घर पे ही जैसे तैसे करके जो है कुछ कुछ जुगाड़ करके जो अपना छोटे मोटे काम करते हैं। तो आज का ब्लॉग यही है। देखिए मैं किस तरह से इनका Hair Cut कर रही हूँ। यहाँ पे ये बोल रहे थे कहीं ये जो है ना कौवा कटिंग मत कर दियो मेरी हैं, तो मैंने कहा पता नहीं कौवा होगी कि मुर्गा होगी वो मुझे नहीं पता, लेकिन हाँ आज आप मेरे हथे चढ़ गए हो और अच्छे से मैं आपकी जो है Hair Cut करूँगी। तो इनको मतलब आगे से तो ये थोड़ा बहुत कर लेते हैं खुद से ही, लेकिन पीछे से इनसे नहीं, मतलब समझ ही सकते हैं हम लोग कि कैंची चलाना काफ़ी मुश्किल होता है। तो वही है ये मैं कर रही हूँ। फिर इन्होंने बोला थोड़ा क्लीन कर कि देख ज़रा हुई भी ढंग से कि नहीं हुई।
पीछे से कर यहाँ से इतना पास से मत कर, पीछे से बना।
तो फिर यहाँ पे मैं क्लीन कर करके मैंने फिर फिर ट्रिमर से जो है शेपिंग देना शुरू किया है। तो इस तरह से मतलब हम लोग जो है छोटे मोटे काम घर पे कर लेते हैं। तो आप बताइएगा ज़रूर कैसी लगी आपको हमारी वीडियो। और कोई भी कर सकता है, और भी लोग करते होंगे हम जैसे इस तरह से घर पे ही। तो बार्बर की शॉप पे, क्योंकि क्या होता है ना कि बहुत बड़े-बड़े सैलून्स में जाना या मतलब नहीं, मतलब इतना वो नहीं लगता, सेफ़ नहीं लगता, क्योंकि इतना सेफ्टी ब्यूटी पार्लर बहुत काफ़ी क्लोज़ली ये चीज़ें की जाती हैं ना। आप देखो आईब्रोज़ भी बनवाने जाती हैं औरतें, तो बहुत क्लोज़ली वो अपना फेस करती हैं जो ब्यूटिशियन होती है ना। तो मतलब मुझे तो बड़ा अजीब लगता है, कितना भी मास्क पहना हो, किसी के बारे में कुछ पता थोड़े ना होता है। तो इस वजह से ना घर पे ही करना मुझे तो बेटर लगता है, तो मैं तो घर पे कर लेती हूँ। सबकी अपनी अपनी सोच होती है, मैं किसी की सोच को नहीं इसमें वो कर रही हूँ कि कोई क्या सोचता है, लेकिन मैं अपनी सोच बता रही हूँ यूट्यूब में मतलब ये वीडियो बनाने के माध्यम से। तो बताइएगा आप लोग, आप लोगों को किस किस को मतलब जो है आ, मेरी सोच से मेल खाते हैं, ज़रूर बताना कि पता नहीं हम ही लोग ऐसे दुनिया में हैं कि आ, मतलब इस तरह से ही मतलब घर पे करते हैं चीज़ें। और देखो जो चीज़ जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरी है वो चीज़ तो ऐसा नहीं है कि अब देखो सब्ज़ी लानी है, राशन लाना है, राशन भी आजकल ऑनलाइन मिल जाता है, ऐसा कुछ नहीं है, ओ टी पाई ये सब चीज़ें जो हैं इनसे जो है वेजिटेबल्स फ्रूट्स वगैरह भी मिल जाते हैं। ऐसा भी कुछ नहीं है कि हमें प्रॉपर जो है मार्केट में जाना है, ठीक है, भीड़ भाड़ वाली मंडी में जाना है और वहाँ से हमें सामान लेके आना है, तो वो सब चीज़ें नहीं, इतना भी ज़रूरी नहीं होती।
खैर काफ़ी लोगों के लाइफस्टाइल्स चेंज हुए हैं। हम भी पहले मंडी से लाते थे, जैसे आसपास की मंडियों से, बड़ी बड़ी मंडियों से तो नहीं खैर, लेकिन अब जो है हम बहुत ज़्यादा स्विच ऑन हो चुके हैं ऑनलाइन शॉपिंग पे, और जितना काम घर पे हो सकता है उतना घर पे करने के लिए। तो कैसा लगा ब्लॉग बताइएगा।